दोस्तो नमस्कार भई आज मेरे हाथ में आप दोनों वो इंजेक्शन देख रहे हैं जो पेट दर्द को रोकने के महारती हैं यानि कि पेट दर्द में इनका रिजल्ट जो है वो बहुत ही अच्छा रहता है नमबर वन इस्पास्मोवेट इसके बारे में भी मैंने डिटेल वीडियो बनाया था नमबर टू इस्पास्डिक इसके बारे में मैंने आपको डिटेल वीडियो कल ही दिया है कि Spass D का इस्तिमाल हमें कब करना चाहिए कब नहीं करना चाहिए कौन सी इस्तितियों में करना चाहिए तो वो वीडियो मौन भाई दोनों आप डिस्किस्वन में डाल देना Spass from weight का और Spass D का ताकि किसी कुछ detail जानकारी चाहिए तो वो देख ले लेकिन आज की ये जानकारी ऐसी है दोनों की तुलना है versus का मामला है कि कब कौन सा लगाएं कब कौन सा ना लगाएं इसके बारे में भी सभी को जानकारी होना बहुत ज़्यादा जरूरी है देखिए अगर मैं बात करूँ Spassm weight की तो नाम से ही Spassm यानि Anthem को दूर करने वाला है और ये Anthem को दूर करने वाला injection वो वाकई powerful है और किसे भी प्रकार का कोलिक हुआ हो चाए वो true कोलिक है चाए वो false कोलिक है दोनों प्रकार के कोलिक में ये बहुत गजब का काम करता है जब भी पेट दर्द हो इसका इस्तेमाल करवा करके और तुरंत आराम लिया जा सकता है लेकिन इसका मामला क्या है इसका मामला ये है कि इसमें जो salt है बाई पारयोक्षिका, पीटोफिनोन और फैन्पिवरीनिम ये जो salt है ना तीनो इनका जो combination है ये combination पेट दर्द में तो काम करता ही करता है साथ में अगर पेट में कहीं पर भी सूजन है कहीं पर भी दर्द है या कहीं पर भी एंथन माल लिजिए ज़्यादा है और साथ में सूजन है तो देखिए यहां सूजन का मामला कमजोर है यानि साथ में अगर सूजन है तो इसका इस्तेमाल इतना फाइदा नहीं देगा जितना ये देगा यानि कि अगर माल लीजिए कई प्रकार के ऐसे कोलिक होते हैं जहां पर अंदरी अंदर internal inflammation जिसे कहते हैं अंदरूनी सूजन चाहे वो आंतों में आई हो किसी बीमारी की वज़े से आई हो या कोई चौट लगने की वज़े से आई हो या फिर कई प्रकार की ऐसे जिसे बंद बगेरा हो गया है एक विसे पर्टिकुलर जगे बंद हो गया है तो या intestinal obstruction जहां हो जाता है उस इस्तिती में भी वहाँ सूजन पंटिकुलर जगे पर हो सकती है तो जहां सूजन का डाउट हो साथ में दर्ध का डाउट साथ में सूजन वाला डाउट तो वहाँ पर ये बहुत ही best काम करता है और जहां पर कोई सुजन का डाउट नहीं साब बिल्कुल पेट दर्द है उटना बैटना continuously हो रहा है और वहाँ इसका result अच्छा है इसका मतलब जब भी कोई extra कोई बिमारी हो अलग कोई बिमारी हो जिसे बंद हुआ डाइरिया हुआ या कुछ भी तो उस इस्तिती में हम इस पाश डिक का इस्तेमाल करके बैटर रिजल्ट दिरवा सकते हैं अपने पसू को और अगर सिर्फ पेट दर्द है आपको लग रहा है कि नहीं दस्त भी नहीं साब आप राविन ये साब सिर्फ पेट दर्द वहां ये काम बहुत ही अच्छा करेगा इसके अलावा दोनों के दोनों पेट दर्द के सूपर इंजेक्शन है कोई किसी को कम नहीं आग सकते हैं हाँ एक बात है कि जब सूजन अंदर उन्हीं रहती है तो ये सिर्फ पेट दर्द रोकता है जबकि ये साथ में सूजन पर भी बहुत अच्छा काम करता है इस पार्स्मो वेट जब भी कोई पसुची के सक लगाते हैं तो कई बार साथ में एनलजेसी का इस्तिमाल कर लेते हैं जबकि इसका जब भी इस्तेमाल किया जाता है किसी फरकार के कोई अनलजेसी काफशक्ता नहीं पड़ती और बहुती सूपर रिजल्ड मिल जाता है